Hey guys, this is Abhilash और आज मैं review करूंगा sajini shinde ka viral video movie का। Sajini Shinde ka viral video movie आपको मिलेगी netflix पर hindi ऑडियो में। मूवी का रन टाइम है एक घंटे और चौपन मिनट का और जॉनरा है थ्रिलर ड्रामा। तो कहानी शुरू होती है सजनी शिंदे से, जो कि एक स्कूल में फिजिक्स टीचर है और उनका एक डांस करते हुए का वीडियो होता है जो कि वायरल हो जाता है और अब वो पूरी मूवी में लापता है। फिर ये केस दिया जाता है बेला बारोट को, जो कि विमेन सेल की इंचार्ज है। तो बेला बारोट सजनी शिंदे को ढूंढ पाती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। अब story की बात करें तो स्ट्रेट और सिंपल शब्दों में ये पूरी जो इन्वेस्टिगेशन दिखाई है ये एवरेज ही चलती है। कुछ चीजों के सबूत मिलते हैं और कुछ चीजें इनको बाय चांस मिल जाती है किस्मत से, बट ये चीज आपका ध्यान भटकाती नहीं है। आपको एंड तक भी इंटरेस्ट रहेगा कि यार ये सजनी शिंदे गई कहाँ। एक अच्छी बात इस मूवी की ये है कि भले ही सजनी शिंदे का कैरेक्टर पूरी मूवी से गायब था, बट उसका कैरेक्टर बिल्डअप बहुत अच्छा था। आप लोग उस कैरेक्टर के साथ कनेक्शन बना पाते हो और प्लस जिन एलिमेंट्स के थ्रू ये कनेक्शन बनाते हो, जो कि ओवर स्ट्रिक्ट पापा है, एक ओवर म्यूट मम्मी है, एक ओवर पागल सा भाई है और एक अल्ट्रा स्टूपिड बॉयफ्रेंड, तो इन सभी के story आर्क्स बहुत अच्छे लगते हैं और बिलीवेबल भी है। मतलब ये कैरेक्टर्स हमें बहुत इजीली हमारे घर पर भी ढूंढने से मिल जाएंगे, इतने रिलेटेबल। अब सस्पेंस की बात करें तो 50-50% वाला मामला है। अगर आप मूवी को बहुत बारीकी से देखते हो तो आप शायद गेस कर लोगे, और अगर आप थोड़ा टाइम पास के हिसाब से देखते हो तो फिर लास्ट मिनट तक भी आपको मजा आएगा। फिर इसके बाद इस मूवी में कई सारे मुद्दे उठाए गए हैं, जैसे कि patriarchy, toxic relationship, etcetera etcetera, तो वो एक्चुअली अच्छे हैं और ये कहानी इन टॉपिक्स को फोर्स तरीके से नहीं दिखाती, काफी सटल अप्रोच रहती है थ्रू आउट। तो एक ये चीज भी मुझे अच्छी लगी। पेसिंग की बात करें तो मूवी मीडियम पेस चलती है और हाँ, कुछ सीन्स हैं जो कि माइनस किए जा सकते थे जिनका story से कोई लेना देना नहीं था। बाकी acting के मामले में nimrat kaur ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। Radhika Madan as Sajini Shinde did a fantastic job. Then Subodh Bhave as Sajini's father, इनका काम भी मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर इस मूवी में sumeet vyas भी थे और इनका तीन या चार मिनट का रोल था, but that was damn good. मतलब इनको और ज्यादा स्क्रीन टाइम मिलना चाहिए था रोल के हिसाब से। और इनके बाद बाकी की कास्ट ने भी अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, तो इस डिपार्टमेंट से no complaints. Cinematography was fine, production design was fine, जितना मूवी की जरूरत थी उतना ही किया है। साउंड डिजाइन में मुझे लगता है इन लोगों ने कुछ ज्यादा ही काम कर लिया था, क्योंकि कुछ सीन्स बड़े ही नॉर्मल थे बट उनके पीछे का साउंड जबरदस्ती का थ्रिलर वाला डाल रखा था। बाकी जहां थ्रिलर वाले सीन्स हैं वहां पर साउंड डिजाइन अच्छा है। और टोटल चार गाने हैं इस मूवी में जो कि सीन्स के दौरान आपको परेशान बिल्कुल नहीं करते। डायरेक्टर हैं इस मूवी के mikhil musale और मोस्टली ये रीजनल मूवीज बनाते हैं, बट इस मूवी के बाद I am really hopeful कि ये बॉलीवुड में काम करें, क्योंकि इनकी ये मूवी बहुत ही बढ़िया वन टाइम वॉच है। और ये मूवी अपने मुद्दे से एक दो बार डिरेल होती है, बट जितनी जल्दी डिरेल होती है उतनी जल्दी ये मूवी कवर अप भी कर लेती है। इसके बाद इस मूवी का मैसेज काफी जगहों पर क्लियरली दिखाई देता है और प्लस एक पिंच ऑफ सोशल कमेंट्री भी डाली गई है जो कि अच्छी है, फोर्स्ड बिल्कुल नहीं है। अब अगर आप लोग ये मूवी देखने बैठते हो तो इसमें कोई भी सेक्स सीन्स नहीं है, न्यूड सीन्स नहीं है, गालियां नहीं है। सुसाइड जैसे टॉपिक पर बात हुई है, इसलिए ये मूवी सिक्सटीन प्लस रेटेड है। और फाइनली मैंने इस मूवी को I am D B पर एट आउट ऑफ टेन दिए हैं। बट मैं आपसे भी जानना चाहूंगा कि अगर आप लोगों ने ये मूवी देख ली है तो आपको कैसी लगी। अपने रिव्यूज कमेंट सेक्शन में लिखते हुए जाना, और ये review अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो लाइक और सब्सक्राइब। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट ड्राई डे यानी Jeetu bhaiya की मूवी के review में। तब तक ध्यान रखो अपना।
Be awesome, bye bye.